नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं epoxy resin versus polyester resin के बारे में कुछ बड़े बड़े पॉइंट्स। इंटरेस्टिंग वीडियो है, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि आपको सभी चीज़ें यहाँ पर समझ में आए। जिस प्रकार आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, हमने यहाँ पर आपको प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताया है, strength, curing time, resistance, moisture resistance, setting time, bonding, cost, कहाँ यूज़ किया जा सकता है, कहाँ पर नहीं कर सकते हैं, हमारे सिविल इंजीनियरिंग में क्या इसकी डिमांड है, सभी के बारे में आपको बताने वाला हूँ। आपसे सिर्फ और सिर्फ एक ही आशा है कि आप वीडियो को पूरा एंड तक देखिए क्योंकि मैं इसमें आपको हर एक पॉइंट को अच्छे से डिस्क्राइब करने वाला हूँ। ठीक है, तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले हमें आपको पता है कि हमने एपॉक्सी से रिलेटेड 10 से 15 वीडियो, कम से कम 15 वीडियो हमने अपलोड कर रखे हैं। उन 15 वीडियो की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो ज़रूर आप उस प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक कीजिए, उसको देखिए, उसको समझिए, क्योंकि आने वाले टाइम पर फ्यूचर में एपॉक्सी का काफ़ी ज़्यादा यूज होने वाला है। ठीक है ना। तो देखिए, सबसे पहले जो पॉइंट आता है हमारा स्टूडेंट, वो आता है हमारा स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ क्या होती है? किसी भी चीज़ की मजबूती। किस हिसाब से डिफाइन करेंगे? देखिए, एपॉक्सी जो रेजिन होता है उसमें आपको स्ट्रॉन्ग एंड फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ मिलती है, मतलब इसकी जो स्ट्रेंथ होती है वो काफ़ी अच्छी होगी। ठीक है, दूसरी चीज़ यदि हम आपको बताएं यहाँ पर, तो इसकी जो फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ होती है ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। लेकिन यदि आप Polyester Resin यूज़ करते हैं तो ये ब्रिटल नेचर का होता है, मतलब इसमें यदि फेल्योर होता है, यदि ये टूटता है तो आपको किसी भी प्रकार का कोई भी इंडिकेशन नहीं मिलेगा। इसमें माइक्रो क्रैकिंग भी आपको देखने को मिल सकती है, मतलब छोटी छोटी दरारें आपको इसमें देखने को मिलती है। ठीक है ना, तो आपको स्ट्रेंथ वाला पॉइंट यहाँ पर क्लियर हुआ है। ठीक है स्टूडेंट, नेक्स्ट आता है हमारा क्यूरिंग, क्योर टाइम। इसका मतलब ये है कि कितनी देर में ये सेट होता है। ठीक है ना, तो देखिए आपका जो Epoxy Resin होता है ये डिपेंड करता है हार्डनर और टेम्परेचर पर। इसका जो मतलब कितनी देर में ये सेट होने वाला है ये डिपेंड करेगा इसके हार्डनर और टेम्परेचर पर। इसका मतलब आपने जो भी मटेरियल इसमें कंपाउंड यूज़ किया है उसके टेम्परेचर और हार्डनर पर ये डिपेंड करने वाला है। ठीक है, लेकिन Polyester Resin में ऐसा कुछ नहीं है। Polyester Resin में फॉर्मुलेशन पर बेस्ड सारा काम होता है। ठीक है ना, तो इसको डिफाइन करना थोड़ा सा टफ होता है कि ये किस हिसाब से इसका सेटलमेंट होने वाला है। ठीक है, नेक्स्ट आता है हमारा रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस का देखिए, रेजिस्टेंस होता है कि किस हिसाब से आपकी ये सुरक्षा कर रहा है, मतलब प्रोटेक्ट कर रहा है। तो केमिकल इन्वायरमेंटल के डिग्रेडेशन से आपको Epoxy Resin से मतलब आपको क्या मिलती है, एक हेल्प मिलती है, मतलब ये अच्छा रेजिस्टेंस है। वियरिंग में, इसकी क्रैकिंग में सभी को ये अच्छे से ले लेता है। लेकिन Polyester Resin एक लेस रेजिस्टेंस मटेरियल है। ठीक है, नेक्स्ट आता है हमारा मॉइस्चर रेजिस्टेंस। आपको पता है Epoxy Resin एक वेरी मॉइस्चर रेजिस्टेंस होता है, मतलब इसका जो मॉइस्चर कंटेंट होता है ये अच्छे से कैपेबल होता है, रेजिस्टेंस इसकी कैपेसिटी अच्छी होती है।
Polyester resin में आपको लेस मॉइस्चर रेजिस्टेंस मिलेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट आता है इसका सेटिंग टाइम। देखिए यदि आप Epoxy Resin की थिन फिल्म लगाएंगे, मतलब पतली एक एम एम, डेढ़ एम एम, दो एम एम की, तो ये जल्दी से सेट हो जाएगा, ठीक है ना। लेकिन Polyester Resin आपको पता है कि फॉर्मुलेशन पर बेस्ड कार्य करता है, तो इसका जो सेटिंग टाइम है ये कम होता है, ठीक है स्टूडेंट। अब यदि हम आपको बताएं कि बॉन्डिंग स्ट्रेंथ, इसको समझाने से पहले हम आपको ये बताते हैं कि जो आपका Polyester Resin और Epoxy Resin होता है ये किस हिसाब से आपका यूज में आता है। देखिए जो Epoxy Resin होता है, मैं इसका बता रहा हूँ आपको, Epoxy Resin आपका यूज होता है सी एफ आर पी, क्या होता है हम आपको बताते हैं। और Polyester Resin जो होता है वो होता है आपका एफ आर पी। इन दोनों का मतलब है आप यहाँ पर समझना है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि यदि आप एम टेक कर रहे हैं तो आपको Epoxy Resin के बारे में पता होना चाहिए और Polyester Resin के बारे में पता होना चाहिए। देखिए स्टूडेंट, सी एफ आर पी का मतलब है यहाँ पर कार्बन फाइबर रिइंफोर्स्ड प्रोडक्ट, ठीक है, इसका हम एक्सप्लेन करते हैं अभी। एफ आर पी का मतलब होता है फाइबर ग्लास रिइंफोर्स्ड प्लास्टिक, ठीक है। ये Polyester Resin में यूज होता है, ये Epoxy Resin में यूज होता है। देखिए आपका जो स्टील रिबार्स होती है उसमें आपको ये चीज़ें देखने को मिलती है, ठीक है ना, क्योंकि देखिए ये कार्बन बेस्ड होता है Epoxy Resin में, लेकिन ये पॉलिस्टर में क्या होता है आपका, ये फाइबर ग्लास के ऊपर डिपेंड करता है, ये रिबार्स के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है ना। लेकिन आप Epoxy Resin के लिए, मतलब आपको यदि इसको रिबार्स मतलब स्टील रिबार्स में यूज़ करना है तो ये वाला प्रोडक्ट मतलब Epoxy Resin आप इसमें मिला सकते हैं, ठीक है ना। इस हिसाब से इसका यूज होता है। कहाँ यूज होता है? स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में। स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में इन दोनों प्रोडक्ट का काफ़ी ज़्यादा यूज होता है, ठीक है ना। अब नेक्स्ट आता है हमारा यहाँ पर बॉन्डिंग स्ट्रेंथ। बॉन्डिंग स्ट्रेंथ इसकी 2000 पी एस आई होती है, इसलिए हमने आपको पहले ही बता दिया था कि इसकी स्ट्रॉन्ग प्रॉपर्टीज़ काफ़ी ज़्यादा होती है, लेकिन इसकी 500 पी एस आई होती है सिंपल रेट। नेक्स्ट आता है हमारा कॉस्ट। आपको पता है, हमने सभी वीडियो में बताया है कि इसमें एपॉक्सी में आपको क्या होता है, स्किल्ड लेबर की आवश्यकता पड़ती है, प्रोफेशनल कॉन्ट्रैक्टर की आवश्यकता पड़ती है, तो आपको यहाँ पर कॉस्ट बढ़ जाती है, इसलिए यहाँ पर इसकी कॉस्ट बढ़ गई है। लेकिन Polyester Resin में फॉर्मुलेशन पर काम होता है तो आपको इसमें किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आती है, इसमें लेस आपका कॉस्ट लगती है, लेकिन एपॉक्सी से रिलेटेड में। नेक्स्ट और लास्ट आता है हमारा टॉक्सिसिटी। इसमें टॉक्सिसिटी लेस होती है, होती है लेकिन ज़्यादा नहीं होती है। बट Polyester Resin में इसमें पॉलिस्टर मतलब फॉर्मुलेशन पर काम कर रहा है तो इसमें कुछ गैसेस निकलती है, हार्मफुल गैसेस जो आपके एनवायरमेंटल को भी इफेक्ट करती है।
साथ ही साथ इसलिए इसकी टॉक्सिसिटी सबसे ज़्यादा होती है। ठीक है स्टूडेंट, तो आई होप आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे आप लाइक कीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें ताकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे और आप किसी भी वीडियो को देखने से पीछे ना हटें। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ उसे अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही क्वालिटी वीडियो आपको विश्वास के साथ प्रोवाइड करते हैं। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for watching.